हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ का जो आपका चैप्टर नंबर टेन है ना Circles, वो कराने वाली हूँ। और ये जो आपको गवर्नमेंट स्कूल से सपोर्ट मटेरियल की बुक मिलती है, जो इस सेशन की आप लोगों को मिली होगी 2022 टू 23 वाली, उसी बुक का ये चैप्टर है, उसी बुक से हम करने वाले हैं। और इस बुक से हमने और भी चैप्टर्स कर रखे हैं। तो अगर आपको बुक मिल गई तो बहुत अच्छी बात है, और अगर अभी नहीं मिली तो कोई बात नहीं, आपको मिल जाएगी वो बुक बहुत जल्द। आप यहाँ से इतने क्वेश्चंस को करना शुरू कर दीजिए। तो ये वाला चैप्टर हमने स्टार्ट कर दिया है, काफ़ी क्वेश्चंस कर लिए हैं, थर्टी फाइव तक के क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं। आज हमारे को क्वेश्चन थर्टी सिक्स से करना है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। यहाँ पर आपसे क्या कह रहे हैं, in given figure O C is perpendicular segment drawn from centre O on chord A B. If O B is five and O C is three then find the length of A B. कह रहा है इस ए बी की लेंथ बताओ, अगर ओ सी आपके पास थ्री है और ओ बी आपके पास फाइव है तो। तो देखो जब ये परपेंडिकुलर है, ओ सी जो है वो परपेंडिकुलर है ए बी पे, तो मैं ये कह सकती हूँ कि जितना मेरा ए सी होगा उतना ही मेरा सी बी होगा, है ना। अब ये 90 डिग्री तो बना रहा होगा। तो इस ट्रायंगल की अगर हम बात करें, इन ट्रायंगल ओ सी बी में मैं पाइथागोरस थ्योरम अगर यहाँ लगाती हूँ तो ओ बी का स्क्वायर is equals to में ओ सी का स्क्वायर प्लस में सी बी का स्क्वायर हो जाएगा। ओ बी का स्क्वायर मतलब फाइव का स्क्वायर, ओ सी का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर प्लस में सी बी का स्क्वायर ऐसे ही रहने दिया। तो ये हो जाएगा twenty five is equals to में नाइन प्लस का सी बी स्क्वायर। यहाँ से सी बी का स्क्वायर आ जाएगा सिक्सटीन, तो सी बी की वैल्यू मेरे पास कितनी निकल के आ गई, यहाँ पर आ गई फोर। मुझको ए बी निकालना है तो ए बी क्या आ जाएगा फोर प्लस फोर, तो आंसर आ जाएगा मेरे पास एट सेंटीमीटर। क्लियर। चलिए आते हैं क्वेश्चन थर्टी सेवन पे। कह रहा है in given figure O, in given figure O is the centre of the circle. If angle A O C is one thirty degree then find angle A B C. कह रहा है अगर ये वन थर्टी डिग्री का एंगल है तो आपको ए बी सी ये वाला एंगल फाइंड करना है। तो आसान है, आप क्या करो यहाँ पर पहले आप इसमें थ्योरम लगा सकते हो टेन पॉइंट एट, लेकिन वो थ्योरम आप लगाओगे कैसे, उसके लिए पहले आपको ये वाला एंगल फाइंड करना पड़ेगा, रिफ्लेक्स ऑफ एंगल ए ओ सी। तो ये कैसे हम यहाँ पर फाइंड करेंगे, वो मैं निकाल सकती हूँ थ्री सिक्सटी में से वन थर्टी को माइनस कर दूंगी क्योंकि ये कंप्लीट एंगल बना रहा था, तो यहाँ पर आ जाएगा मेरे पास टू थर्टी, बस निकल गया। अब आपको पता है कि जो आपका एंगल ए ओ सी है, मतलब रिफ्लेक्स ऑफ एंगल ए ओ सी है, वो क्या होगा आपके पास ट्वाइस होगा एंगल ए बी सी के, इसका ट्वाइस ही तो होता है। थ्योरम आपको लिख के आनी है अकॉर्डिंग टू थ्योरम टेन पॉइंट एट। ये आपको टू थर्टी गिवन है, इस टू को इधर ले आई, नीचे हो गया, यहाँ पर आके एंगल ए बी सी ऐसे ही लिखा हुआ है। फाइनली हमारा एंगल ए बी सी निकल के आ गया, वो कितना आ गया यहाँ पर वन वन फाइव डिग्री। ये था आपके पास क्वेश्चन थर्टी सेवन।
क्लियर? चलिए आते हैं क्वेश्चन 38 पे। यहाँ आपसे क्या कह रहा है, in the given figure A O B is the diameter of the circle and P is any point on the circle, find angle A P B. आपको ये वाला एंगल निकालना है। देखो ए ओ बी आपका डायमीटर है, तो ये तो सीधा सीधा निकल रहा है कि जो आपका एंगल ए पी बी होगा वो 90 डिग्री होगा। आपने एक थ्योरम की होगी इसी चैप्टर में, angle in a semi circle is right angle, ये ना, तो ये सेमी सर्कल ही तो बनना है क्योंकि ए बी मेरा ये डायमीटर दे रखा है, तो angle in a semi circle is right angle. Clear? चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 39 पे। यहाँ आपसे क्या कह रहा है, prove that the cyclic parallelogram is a rectangle. आपको क्या प्रूव करना है कि जो साइक्लिक पैरेललोग्राम है वो एक रेक्टेंगल है। देखो साइक्लिक आपको पता है ना, जिसके अपोजिट एंगल्स का सम कितना होता है 180। तो इस क्वेश्चन को यहाँ पर करते हैं। तो अगर मैं एक फिगर बना लूँ यहाँ पर, ठीक है, इसको मैंने यहाँ पर नाम दे दिया ए बी सी डी। अब आपको प्रूव करना है, आपको यहाँ पर मैंने सबसे पहले गिवन लिखा कि गिवन में आपको क्या दे रखा है कि जो ये ए बी सी डी एक साइक्लिक पैरेललोग्राम है, तो A B C D is a cyclic parallelogram, ठीक है। प्रूफ क्या करना है मुझे यहाँ पर कि ए बी सी डी रेक्टेंगल है। अगर आप इसके सारे एंगल 90 डिग्री प्रूफ कर दो तो ये रेक्टेंगल प्रूफ हो जाएगा। तो प्रूफ में लिख दिया मैंने A B C D is a rectangle. Clear? चलिए अब शुरू करते हैं यहाँ पर अपना सॉल्यूशन हम। देखो ये मेरे को पता है कि ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है और पैरेललोग्राम के तो अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं ना, तो since A B C D is a parallelogram तो मैं ये कह सकती हूँ यहाँ angle A is equal to angle C होगा और angle B is equal to angle D होगा। रीजन में लिख देती हूँ, opposite angle of a parallelogram are equal, ठीक है ना। और साथ के साथ आपको ये भी पता है कि एक ये साइक्लिक पैरेललोग्राम है, A B C D is a cyclic parallelogram, तो इसके अपोजिट एंगल का सम तो 180 होगा ना फिर, तो angle A plus angle C तो मेरे पास 180 डिग्री होगा। Similarly angle B plus angle D भी, कोई सा भी एक ले लो। तो यहाँ लिखना है आपको sum of opposite angle of opposite angle of cyclic parallelogram is 180 degree, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने angle A plus angle A लिख दिया, सी की जगह भी एंगल ए लिख दिया क्योंकि दोनों इक्वल थे। तो यहाँ आ जाएगा two angle A is equal to 180 degree, तो यहाँ से मैंने एंगल ए निकाल लिया 90 डिग्री। सिमिलरली मैं बाकी के एंगल भी ऐसे ही निकाल सकती हूँ, बी सी डी वो भी सारे 90 आएंगे। Similarly angle C is equal to angle B is equal to angle D, ये सब हमारे पास कितने आ जाएंगे, 90 डिग्री आ जाएंगे। तो सारे एंगल जब मेरे पास 90 डिग्री आ गए हैं तो इसका मतलब क्या है, हमारे पास ए बी सी डी जो है वो मेरा रेक्टेंगल है क्योंकि उसके सारे एंगल 90 डिग्री है। Hence A B C D is a rectangle. Clear? ये कौन सा क्वेश्चन हमने किया, क्वेश्चन नंबर 39। आज क्वेश्चन 39 तक ही रखते हैं, अभी काफ़ी सारे क्वेश्चन इस चैप्टर में हैं और आगे के क्वेश्चन सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो इन क्वेश्चंस को मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कराऊंगी। इतने जितने आज किए उसमें कोई भी दिक्कत हो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.